Hello everyone, I am doctor Monalisha Bose, MDS orthodontist, और आज हम बात कर रहे हैं डेंटल रिटेनर्स के बारे में। तो जब भी पेशेंट्स अपने दांत, टेढ़े मेढ़े दांत को सीधे करते हैं ऑर्थोडोंटिक ट्रीटमेंट के द्वारा, जैसे कि ब्रेसेस या लाइनर ट्रीटमेंट ऑप्ट करके, उसके बाद जब ये ट्रीटमेंट ख़त्म हो जाता है तो हमें डेंटल रिटेनर्स की ज़रूरत पड़ती है। तो जब आपका ट्रीटमेंट अलाइनर्स या ब्रेसेस के द्वारा चलता है, उस ट्रीटमेंट में हम लोग आपके टेढ़े मेढ़े दांत या दांत जो आगे या पीछे है उसको सही जगह लेके जाते हैं। तो इस सही जगह में दांत का पोजीशन मेंटेन करने के लिए जब ब्रेसेस या अलाइनर्स हटाया जाता है, हमें डेंटल रिटेनर्स की ज़रूरत होती है। रिटेनर्स मतलब जो दांत का अभी न्यू पोजीशन है उस जगह में दांत को मेंटेन करने के लिए, रिटेन करने के लिए हमें रिटेनर्स की ज़रूरत होती है। ये हर केसेस में ही, लगभग से लगभग हर केसेस में ही इम्पॉर्टेंट है। डेंटल रिटेनर्स ना पहनने पे पेशेंट का जो दांत टेढ़े मेढ़े थे वो फिर से वैसे हो जाने के हाईली चांसेस होते हैं। डेंटल रिटेनर्स बहुत से टाइप के होते हैं। कुछ कुछ केसेस में परमानेंट डेंटल रिटेनर्स की भी ज़रूरत होती है। जैसे कि बहुत सारे केसेस में दांतों में काफ़ी जगह होती है, जब हम लोग वो जगह को बंद कर देते हैं तो आपका जो टंग स्पेस है या जीभ का जो जगह होता है वो कम हो जाता है। तो जीभ क्या करता है, बार बार दांतों को आगे धकेलने की कोशिश करता है। तो ऐसे केसेस में हमें परमानेंट डेंटल रिटेनर्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। परमानेंट डेंटल रिटेनर्स कम से कम छः से आठ साल या कभी-कभी कुछ-कुछ केसेस में लाइफ लॉन्ग भी ज़रूरत पड़ती है। और बाकी दो तरह का डेंटल रिटेनर्स होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंटली यूज़ होता है। एक तो हम लोग ऑर्थोडोंटिक टर्म में हॉलीज रिटेनर बोलते हैं, सिंपल टर्म में आप ट्रेस बोल सकते हैं, जिसमें तार लगा रहता है आगे के तरफ, और इसे हम अपर और लोअर दोनों आर्च में पहनते हैं। पहले छः महीने सिर्फ जब आप खाना खाते हो उसी टाइम इसको निकालना होता है। जब भी आप इसको बाहर निकालते हो अच्छे से साफ करके धो के एक कटोरी जिस पे पानी है वहाँ पे रखना होता है। उसके बाद इसको ज़्यादा से ज़्यादा टाइम पहनना होता है। छः महीने बाद आप इसको सिर्फ रात को भी पहन सकते हैं।
आपके ऑर्थोडोंटिस्ट जैसे भी आपको इंस्ट्रक्शंस देते हैं उसको ज़रूर फॉलो कीजिएगा। डेंटल रिटेनर्स को अच्छे तरीके से या प्रॉपरली ना पहनने पे बाद में ये डेंटल रिटेनर्स फिट भी नहीं हो सकते हैं, फिटिंग इश्यूज भी आ सकते हैं। उसके लिए हो सकता है कि आपको नया डेंटल रिटेनर्स बनाना पड़े या आपका दांत ऑलरेडी रिलैप्स होने स्टार्ट हो गया है। तो कुछ भी हो, अगर आप ऐसे प्रॉब्लम्स फेस करते हैं तो आपको आपका ऑर्थोडोंटिस्ट को ज़रूर कंसल्ट करना चाहिए। अगर आप डेंटल रिटेनर्स नहीं पहनते, आप जो इतने साल ब्रेसेस पहने थे या अलाइनर पहने थे और आपके ऑर्थोडोंटिस्ट जिसने एक साल या वन एंड हाफ ईयर तक आपका ट्रीटमेंट किया है, वो सारे एफर्ट्स ज़ीरो हो जाते क्योंकि फिर से दांत टेढ़े मेढ़े होने लगते। तो जैसे आपके ऑर्थोडोंटिस्ट इंस्ट्रक्ट करे वैसा आप रिटेनर ज़रूर पहनिए। एक और रिटेनर्स होते हैं जो कि अलाइनर्स के तरह ही दिखते हैं, इनविजिबल होते हैं, ट्रांसपेरेंट शीट के होते हैं, बट वो डेंटल रिटेनर्स भी आप हमेशा पहनना होता है ज़्यादा से ज़्यादा टाइम, जैसे आपके ऑर्थोडोंटिस्ट इंस्ट्रक्ट करते हैं। सिर्फ उसका ये डिफरेंस है कि उसको साफ करके आप अपने केस पे रख सकते हो, बट पानी पे रखने की ज़रूरत नहीं होती। बट उन रिटेनर्स का जो ट्रांसपेरेंट रिटेनर्स होते हैं उनका लाइफ बहुत कम होता है, तीन महीने में हो सकता है आपको नया रिटेनर बनना बनाना पड़े। और जो हॉलीज रिटेनर्स हम बोलते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा दो साल भी चल जाता है, तो प्रॉपर वो आपके दांतों को रिटेन कर सकता है। अपने ऑर्थोडोंटिक ट्रीटमेंट को सक्सेसफुल बनाइए और अच्छा स्माइल के साथ हैप्पीली अपना लाइफ बिताइए। डेंटल रिटेनर्स के बारे में हमने कोशिश किया है कि ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको दे सके। फिर भी अगर आपका कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन करके पूछ सकते हैं। Thank you.